हे गाइस, देखो कुछ कुछ ऐसे इंपॉर्टेंट स्टॉक्स हैं जिनमें मूवमेंट दिखने को मिल रहा। बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो अच्छी खासी अपॉर्चुनिटी की तलाश में हैं, तो मैं आपको बोलूँगा फोकस ज़रूर करना चाहिए। तो सबसे पहले सर मैं बोलूँगा इंफ्रास्ट्रक्चर में ध्यान दीजिए, ठीक है, इंफ्रास्ट्रक्चर वाले चीज़ों पे ध्यान दीजिए सर, मुझे ऐसा लगता है, क्योंकि इंफ्रा में गवर्नमेंट का स्पेंडिंग बहुत ज़्यादा है, बहुत ही ज़्यादा है गवर्नमेंट का स्पेंडिंग, और इसी की वजह से मुझे लगता है कि आने वाले मतलब जो है टेन से ट्वेंटी ईयर्स सर इंफ्रास्ट्रक्चर वाले स्टॉक्स काफ़ी अच्छा कर सकते हैं, काफ़ी मतलब बहुत ही ज़्यादा अच्छा कर सकते हैं ऐसा। आज तो देखिए दस परसेंट भागता हुआ नजर आया कुछ कुछ ऐसे स्टॉक, और लास्ट वर्किंग डे से देखते हैं तो कुछ दिनों से ये गिरता हुआ नजर आ रहा था, जो कि बारह परसेंट गिर चुका था। लेकिन इसको बोलते हैं सर एक तरीके से मतलब चांस, चांस था सर ये एक तरीके से, जो भी अठारह परसेंट स्टॉक गिरा था, देख लीजिए एक तरीके से सर ये मतलब एक चांस होता है नीचे से जब ऊपर जाने वाला होता है तो। और पिछले एक साल में सर इसने तो लगभग जो वन ट्वेंटी एट परसेंट तक का रिटर्न, पिछले पाँच सालों में अगर आप देखना चाहते हो तो सर मतलब नीचे से अगर आप देखना चाहते हो तो सर बहुत गजब रिटर्न निकाल के दे रखा है, one thousand one hundred twenty nine percent तक का रिटर्न। नीचे से बात करते हैं सर, और नीचे से देखते हैं कई बार भयंकर भयंकर गिरावट भी हो चुका है, मतलब डराने के लिए। देखिए थर्टी थर्टी परसेंट तक का गिरावट तो आराम से हो जाता था सर। यहाँ पर भी देख लीजिए तो यहाँ पर भी हुआ है फोर्टी सिक्स परसेंट तक का गिरावट। तो गिरावट एक अलग चीज़ है, लेकिन सर लंबे समय में जो इंफ्रा वाले स्टॉक चल रहे हैं वो भी एकदम अलग ही चीज़ है सर। रिजल्ट देखकर तो सर मैं आपको इतना बोलूँगा कि सर आप चौंक जाओगे इस कंपनी का रिजल्ट अगर आप देखते हो क्वार्टरली तो। दिसंबर से दिसंबर 1500 करोड़ का सर सेल्स किया था कंपनी ने पिछले दिसंबर में, और इस दिसंबर में सर कंपनी ने जो सेल्स किया 1969 करोड़, मतलब ऑलमोस्ट 2000 करोड़ के बाजू में 2000 करोड़ सर। और साथ में अगर हम देखते हैं तो सर कंपनी के पास जो ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन था वो forty eight sorry forty eight percent था, 48 से भी देखिए 42, लेकिन फिर भी मैं आपको बोलूँगा ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन अच्छा है। और फाइनली अगर हम प्रॉफिट देखते हैं तो सर कंपनी ने 141 करोड़ से 187 करोड़ प्रॉफिट बनाया है। देख लीजिए 187 करोड़ जो है सर कंपनी ने मतलब बहुत तगड़ा प्रॉफिट बनाया है एक क्वार्टर को केवल छोड़कर। देख लीजिए सारे क्वार्टर का हाई प्रॉफिट, मतलब हाईएस्ट प्रॉफिट में आ रहा है सर ऐसा। तो कभी-कभी कंपनी कुछ ज़्यादा ही अच्छा कर रही है, ठीक है। तो इंफ्रास्ट्रक्चर वाली चीज़ों में मैं आपको बोलूँगा ध्यान देना मेरे हिसाब से ज़्यादा बेटर रहेगा। देख लीजिए बताया जा रहा है इंडियन, ठीक है, मतलब गवर्नमेंट को लेके चलेंगे, ठीक है। India is likely to spend nearly 143 lakh crore, ठीक है, इंफ्रास्ट्रक्चर के ऊपर। सेवन फीशियल थ्रू आपको बताया जा रहा है 2030 तक इतना बड़ा पैसा जो है इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए खर्च होने वाला है। तो मैं आपसे पूछना चाहता हूँ क्या आप तैयार हो? कभी लोग क्या सोचते हैं यार आज स्टॉक तो गिर गया, ट्वेंटी परसेंट गिर गया, ये सोचते हैं कि ट्वेंटी परसेंट आज स्टॉक गिर गया, थर्टी परसेंट आज स्टॉक गिर गया। मैं आपको बोलूँगा सर आज और कल के बारे में मत सोचो, हमें लॉन्ग टर्म के बारे में सोचना है सर। आज तो आज है, कल तो कल है, ये आज और कल मत देखो। इन्वेस्टमेंट मतलब लॉन्ग टर्म, मतलब सर एकदम लॉन्ग टर्म।
एकदम लॉन्ग टर्म। तो इंफ्रास्ट्रक्चर वाले मुझे लगते हैं कि बहुत सारे अच्छी कंपनियां जो हैं उभर के आने वाली है 2030 तक सर, मतलब कुछ बड़ा हो जाएगा फिर। तो जो मैंने अभी आपको दिखाया है, ये नहीं बोल रहा हूँ कि उस कंपनी को आप खरीदिए, बिल्कुल नहीं, बिल्कुल नहीं। मैं बस आपको बता रहा हूँ कि इंफ्रास्ट्रक्चर सेक्टर पिछले 10 सालों से नहीं चले, 20 सालों से नहीं चले, लेकिन सर अब नहीं रुकने वाले हैं, ठीक है। उसके साथ साथ अगर आप देखोगे तो सर पेटीएम, बाप रे बाप, पेटीएम ने आज के डेट में भी देखो 10% का फाइनली जाके सर लोअर सर्किट लग चुका है। पेटीएम देखो एक तरीके से अगर आप देखोगे तो सर बहुत बड़े मतलब जो है कि मतलब, अ, प्रॉब्लम में पेटीएम फंस चुका है। इनके बहुत सारे बिजनेसेस बंद होने वाले हैं सर, बहुत सारे बिजनेसेस जो है मतलब जो इनके बंद होने वाले हैं, कस्टमर बहुत तेज़ी से शिफ्ट होने वाले हैं। और अगर आप देखोगे तो सर पिछले एक महीने में सर 52% तक का गिरावट हुआ है। स्मार्ट लोगों ने सर कुछ बड़ा खेल खेला है, स्मार्ट लोगों ने कुछ बड़ा खेल खेला है। क्या खेला है? कुछ लोगों ने तो सर इनका और भी टारगेट कट कर दिया है, भाई इतना ऑलरेडी गिर रहा है और कितना गिरेगा। तो कुछ लोगों का मानना है कि यहाँ से भी कई गुना स्टॉक गिर सकता है, क्योंकि डायरेक्ट बोल रहे हैं सर इनका बहुत सारे बिजनेसेस बंद होने वाले हैं। बहुत का मतलब इनका जो लोन वाला धंधा था वो बंद हो जाएगा, और इनका जो ये, ये, ये टोल प्लाजा में ये फास्ट टैग वाला जो धंधा था वो बंद ही हो जाएगा सर, और जो इनसे कस्टमर डिपॉजिट वाले ये बहुत सारे इनके जो वॉलेट वाले धंधे थे ये भी बंद हो जाएंगे। तो सर बच्चे का क्या पेटीएम फिर किसके लिए जाना जाएगा सर? ये प्रॉब्लम है और कोई प्रॉब्लम नहीं है। हाँ तो मैं बात कर रहा था सर स्मार्ट, स्मार्ट लोगों के बारे में, ठीक है। देखो हम लोग रिटेल इन्वेस्टर हैं सर, आप मैं सब आम लोग हैं सर, ठीक है। हम जैसे लोग मतलब बहुत आम लोग हैं। देखिए क्या बताया जा रहा, foreign investors dumped 7000 crore worth Paytm shares बताया जा रहा बिफोर आरबीआई बैन। यहाँ पर देख सकते हो, look what else they sold. बताया जा रहा है कि सर आरबीआई का एक्शन लेने से पहले ही 7000 करोड़ का माल फॉरेन इन्वेस्टर्स ने बेच दिया। मतलब सोच रहे हो स्मार्ट पीपल सर, ये लोग ओवर स्मार्ट लोग हैं जो मतलब स्टॉक गिरने से पहले ही लोग बेच देते हैं। देख लो तो सर ये सारा जो बेचा गया माल कौन खरीदा होगा? आम जनता ने खरीदा होगा सर। हालांकि अगले क्वार्टर में सर ये विजिबल होगा, अगले क्वार्टर में ये विजिबल होगा सर ऐसा। तो इसलिए मैं आपको बोलता हूँ सर सोचो कि ये सारा माल किसके पास गया, तो सारा माल सर गया है ये आम जनता के पास। और ये खबर देखो 14 फरवरी आज के डेट में आता हुआ नजर आया है, जब 50% से भी ज़्यादा स्टॉक गिर गया है तब, और जब आरबीआई ने बोला था तब से ही सर 20-20% के हिसाब से गिरना स्टार्ट हुआ, तो इन्होंने उससे ही पहले ही माल बेच दिया सर। खबर लेट से आया, सुना आप लोगों ने, खबर लेट से आया, तब तक तो सर सारे लोग डूब चुके हैं यहाँ पर। तो आरबीआई ने सर बहुत सारे इनके एक्टिविटीज़ को बंद कर दिया, पेटीएम के बहुत सारे एक्टिविटीज़ को बंद कर दिया है। जहाँ तक की बात करते हैं सर HUDCO, HUDCO आज 10% वापस भागता हुआ नजर आया, साथ में सर्किट भी लगता हुआ नजर आया है। और पिछले 5 दिनों से देखोगे तो भाई नॉर्मल था। तो HUDCO जैसे देखोगे तो जिस तरीके से सर गवर्नमेंट की तरफ से खबर आया है, ठीक है ना, हाउसिंग डेवलपमेंट के बारे में कि 2 करोड़ लोगों को लगभग जो है सर घर देना है, सिंपल है सर, अगर इस तरीके से, इस तरीके से अगर कुछ होता है, होता क्या, गवर्नमेंट ने तो डायरेक्ट बोल दिया है, तो सर सबसे ज़्यादा बेनिफिट इनको होगा। और एक है सर, और रेपको होम फाइनेंस करके है, तो ये सारे कंपनी को सर ज़्यादातर बेनिफिट होने वाला है। और सर ये तो सर समझ लो गवर्नमेंट, तो सर गवर्नमेंट यहाँ पर अपना बड़ा खेल खेलेगी और ऐसा नहीं है कि डायरेक्ट सीधा प्रॉफिट देगी सर, कभी-कभी गवर्नमेंट आपको डराने की कोशिश करेगी, लॉस मतलब स्टॉक जो है कभी-कभी गिरने की कोशिश करेगा, जो लॉस दिखाएगा, लेकिन सर उसके बाद फिर डेंजर भागेगा, पता ही नहीं चलेगा। तो स्टॉक मार्केट इसी को कहा जाता है सर, ट्वेंटी परसेंट तक का रिटर्न। तो इसलिए तो ये आपको कंफ्यूज करेगा, याद रखिएगा आप कोई भी स्टॉक खरीदो, भले ही आप हंड्रेड परसेंट कन्फर्म हो कि ये स्टॉक आपको रिटर्न निकाल के देगा, भले ही आप कंफर्म हो या आपको किसी ने बता दिया, ठीक है, किसी ने बता दिया, वो आप डिसाइड कर सकते हो आपके फाइनेंशियल एडवाइजर, तो फिर भी सर स्टॉक सीधा तो जाएगा नहीं, up and down up and down up and down होकर जाएगा। तो सर यहाँ पर आपको करेज रखना पड़ेगा, चाहे जो भी हो, चाहे आपका डिसीजन सही हो, लेकिन फिर भी करेज रखना पड़ेगा सर। और ये तो अभी तो खबर आया है सर, और हर बजट में सर हाउसिंग डेवलपमेंट में फोकस किया जाता है, हर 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 बजट में। तो मैं आपको बोलूँगा सर इस मुद्दे के ऊपर नज़र रखो, फ्यूचर बहुत ग्रेट है। आज से ठीक एक दो साल पहले हम लोग डिस्कस किया करते थे सर टाइम टेक्नोप्लास्ट के ऊपर, एक साल में इसने वन फिफ्टी परसेंट तक का रिटर्न निकाल के दे दिया। और सर ये जब था नीचे में तब से अभी देख सकते हो तो पाँच सौ परसेंट से भी ज़्यादा रिटर्न निकाल के दे रखा है, सेवन फिफ्टी फाइव परसेंट। इससे क्या पता चलता है कि सर स्टॉक गिरता है कंपनी का वैल्यूएशन नहीं, स्टॉक गिरता है कंपनी का वैल्यूएशन नहीं, हमें रिसर्च करते रहना चाहिए, रिसर्च करते रहना चाहिए सर। अभी भी स्टॉक देखोगे तो मतलब जो है ज़्यादा नहीं, पूरे लाइफ टाइम में थ्री हंड्रेड परसेंट तक का रिटर्न निकाल के दिया है, देख लीजिए, कुछ खास नहीं है, ठीक है। तो ये मैं आपको कहने की कोशिश करूंगा कि कुछ ऐसे चीज़ें होते हैं सर जो एक कॉमन चार्ट पैटर्न बनाते हैं, देख लीजिए ये सर इसका सबसे ज़्यादा लो इधर ही है, तो अगर इसके आजू बाजू अगर आके बैठता है तो कहने का मतलब यहाँ से नीचे जाने का चांसेस बहुत कम है, क्योंकि सर ये कंपनी जो है पिछले मतलब जो है दस पंद्रह सालों से, मतलब पंद्रह सालों से केवल अप एंड डाउन करती है और इस लेवल को इसने तोड़ा नहीं है। इसका मतलब ये है कि जब भी इस लेवल के आजू बाजू आएगा तो सर एक पैटर्न बनता है जिसको बोलते हैं टेक्निकली पैटर्न। टेक्निकली मतलब कंपनी फंडामेंटली स्ट्रांग है। कभी कभी तो सर प्रमोटर्स खुद भी खरीदना स्टार्ट कर देते हैं, या तो फॉरेन इन्वेस्टर्स खरीदना स्टार्ट कर देते हैं, या तो डोमेस्टिक हो जाता है, या तो इंस्टीट्यूशनल हो जाता है, मतलब कोई भी सर, या म्यूचुअल फंड वाले भी खरीदना स्टार्ट कर देते हैं। तो आपको बस देखना है कि स्टॉक अपने सबसे लो पोजीशन पर आ गया हो और कंपनी का वैल्यू एकदम गिर सा गया हो, तो वहां पर फिर हाथ अगर लगाते हो तो फिर कोई टेंशन वाली बात नहीं होती है, लेकिन वो भी लॉन्ग टर्म में। ये देख लीजिए कब था ये सर 2020 और टू अभी देख लीजिए 2024, तो चार पाँच साल तो आपको वेट करना पड़ेगा। ऐसा नहीं है कि स्टॉक एकदम सीधा कल के डेट में ही भाग जाएगा 500 परसेंट। तो किसी भी चीज़ में टाइम देना है और गिरावट एक आम बात है, हर एक चीज़ में गिरावट होती है। और बाकी आप बता सकते हैं कि आपके पास कौन सा ऐसा स्टॉक है जिनमें काफ़ी भारी गिरावट है। अगर कुछ अपडेट होगा तो मैं उसके बारे में वीडियो बनाकर आपको अपडेट देने की कोशिश करूँगा, कोई भी अपडेट हुआ तो।
हालांकि मैंने एस जे वी एन और इसके ऊपर मैंने वीडियो बनाया है, पहला वीडियो बनाया है, आप चाहो तो चैनल पर जाके देख सकते हो, ठीक है। I R E D A के बारे में भी मैंने बता रखा है कि आपको कितना ज़्यादा जो है नुकसान होता है अगर आप सही तरीके से मतलब फॉलो नहीं करते हो, चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते हो, क्योंकि सर आपके पास पैटर्न वाली जानकारी पहुंच नहीं पाती है, स्टेप बाय स्टेप जानकारी दी जाती है ना सर। तो होता क्या है कि सब लोग ये, ये जानकारी ले लेंगे लेकिन ये वाले नहीं लेंगे, ये वाले लेंगे, तो सर यहाँ से यहाँ जंप करोगे तो गिर जाओगे, तो पता है कितना नीचे चले जाओगे, बहुत नुकसान हो जाएगा। तो इसके लिए भी मैंने वीडियो बना रखा है, तो मैं आप लोगों को रिक्वेस्ट करूँगा चैनल में फ्री में अवेलेबल है तो फिर टेंशन क्यों लेना देखने में सर, फ़ायदा चारों तरफ से आपका ये स्टेप बाय स्टेप जानकारी लोगे तो सर होगा क्या कि सभी कुछ आपको पता रहेगा, है कि नहीं है। और स्टेप बाय स्टेप जानकारी नहीं लोगे तो सर ऊपर से गिरोगे, ऊपर से अगर फिसलोगे ना तो बहुत नीचे गिरोगे, और जब ऊपर से नीचे गिरोगे तो सर चोट भी लगेगा, हड्डियों का भी दर्द होगा, और सर पैसे भी लगेगा, और सर मतलब दो चार महीने घर में भी बैठना हो जाएगा, तो चारों तरफ से नुकसान होता है, है कि नहीं है। तो इसलिए एकदम आराम से कूल होकर काम करना है, लंबे समय के लिए सोचना है, और किसी पे सर ब्लाइंडली भरोसा नहीं करना है, कोई एडवाइस या रिकमेंडेशन यहाँ पर कुछ भी नहीं होता, याद रखिए वो सब कुछ भी नहीं है।